असलाम अलाइकुम आज हम रेस्टोरेंट इस्टाइल वेज मंचुरिन बनाएं इसके लिए मैंने ये कुछ सब्जियां लिए हैं जिनने बारिक वाट लिया है पत्तागोडी पोडी सिम्लमेश और यहरी प्याज अब हम इन सब्जियों को एक बावल में डालकर नमक लगाकर अच्छे से मिलाकर पांच दस मेटके लिए रख देंगे। अब तक हमारी सब्जियां रखी हुई हैं तब तक हम इसके लिए सोस तयार करते हैं यह मैंने दो चममज ग्रीन चुली एक चममज सोया सोस और दो चममज टमाटो सोस और एक चममज सेजवान सोस मिलाकर रख दिया नमक लाकर रखने से सब्जू में से जो पानी निकला है वो सब हम मिचोड देंगे जिसे हमारी मंचूरिन बॉल अच्छी बनेगे अब हम इसमें दो चम्मच कॉर्ण फ्लोर और दो चम्मच मेधा आधी चम्मच लाल मेच पुड़ी हरी मेच डालकर एक दो ों की बना लेए यहां में नमक नहीं डाला क्योंकि सब्सक्षें में नमक नहीं से नमक और पान जालकर बिल्कुल महीं दो बनाना अब हम इनकी बॉल बना लेंगे, बॉल के साथ इस आप लोग अपने हिसाब से छोटा या बड़ा कर सकते हैं, मैंने सारी बॉल बना लेंगे, तेल गरम भो रहा है तक तक हम एक काम और करते हैं, एक चमिच कॉर्म प्लोर लेकर उसका पतला बैटर बना लेंगे, पर आब हम बॉल फ्राइब करेंगे, अब हम इसमें लेस्टोन अद्रग डालकर इसका कच्छा पर निकल जाने तक इसको भूनेंगे, फिर हम प्याज और सिम्ला मिर्च, जिनने मैंने क्यूब में काट लिया है, डालेंगे, और थोड़ी हरी मिर्च डालेंगे, और तयार कियोई सॉस मिलाएंगे, तोड़ा पाने डालेंगे, और नमक डालकर ग्रेवी में एक खौल आने देंगे, उसके बाद इसमें कॉन्ट्रोर का जो बैटर तन्यार किया था, वो एड़ करना है, सुरी में उसकी वीडियो बनाना बूल गई, अब इसमें काली मिर्च डालेंगे, और प्र तो आपको ये आज की मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, ये बहुत ही ठाने में स्पाइसी और पैच्टी होती ही,